आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Opsonization के बारे में। लास्ट टू लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था कि जब हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन होता है तो वो चार टाइप के एक्शन को कर सकता है, कर सकती है। पहला था न्यूट्रलाइजेशन, सेकेंड था Opsonization, थर्ड था complement fixation and the fourth was ADCC, that is antibody dependent cell mediated cytotoxicity. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Opsonization के प्रोसेस के बारे में। Opsonization एक ऐसा प्रोसेस है, छोटा सा करके मैं पहले आपको बता देती हूँ। एक ऐसा प्रोसेस जिसमें कि पैथोजन को हमारी बॉडी में प्रेजेंट कुछ प्रोटीन जैसे कि हो गया एंटीबॉडीज, उसको चारों तरफ से घेर लेती हैं। एक्चुअल में इसका मीनिंग क्या होता है कि चारों तरफ से कवर करके इस पैथोजन की ससेप्टेबिलिटी बढ़ा देती हैं ताकि फैगोसाइट्स आकर उसको इनगल्फ कर लें और फाइनली फैगोसाइटोसिस करवाकर उस पैथोजन को हमारी बॉडी से एलिमिनेट कर दें। पर ये एक्शन सिर्फ इतना ही नहीं होता, इसके पीछे बहुत सी फैक्ट्स प्रेजेंट हैं, बहुत सारे अलग-अलग बेस-, बेसिक्स प्रेजेंट हैं जो कि हमें डील करना जरूरी हो जाता है जब भी हम Opsonization के बारे में पढ़ते हैं। तो इसके बाद एक और एरिया आता है जिसको कि हमें ध्यान देना जरूरी है, जो कि है एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर। एंटीबॉडी के स्ट्रक्चर में आप देख सकते हो ये एक वेरिएबल रीजन है और यही वो रीजन है जहाँ पे एंटीजेंस आकर बाइंड करते हैं। और एंटीबॉडी का ये रहा एफसी रीजन, जिसे हम कांस्टेंट रीजन के नाम से भी जानते हैं। आने वाली वीडियो में मैं एडीसीसी के बारे में भी बात कर रही हूँ, इस वीडियो में हम सिर्फ Opsonization के बारे में बात करेंगे। तो लेट्स प्रोसीड। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे Opsonization के बारे में, तो सबसे पहले we need to सी कि इसका डेफिनेशन क्या है, एक जनरल डेफिनेशन क्या है। तो Opsonization एक ऐसा प्रोसेस है, हमारी बॉडी पैथोजन को रिकॉग्नाइज करती है, उसे टारगेट करती है और फैगोसाइटोसिस के थ्रू बॉडी से एलिमिनेट कर रही होती है। तो ये तो हो गया एक जनरल डेफिनेशन। स्पेसिफिक डेफिनेशन की बात करें तो, तो Opsonization एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें पैथोजन को कोट किया जाता है, यानी जो बॉडी में हमारे पैथोजन एंटर किया है उस पैथोजन को चारों तरफ से कोटिंग कर लिया जाता है। ये कोटिंग कौन करता है? ये कोटिंग जो है हमारी बॉडी में प्रेजेंट एंटीबॉडीज या फिर दूसरे Opsonin आकर कर सकती हैं। और ऐसा होता क्यों है? ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि उस पैथोजन की ससेप्टेबिलिटी बढ़ा दी जा, बढ़ा, बढ़ाई जा सके, ताकि उसका इंजेशन हो सके फैगोसाइट्स के थ्रू। और सिंपल भाषा में कहें तो जब एक पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करता है तो उसके पास कहते हैं ना ससेप्टेबिलिटी, यानी वो कितना ज्यादा ससेप्टेबल है, वो कितना ज्यादा कैपेबल है फैगोसाइट्स के थ्रू फैगोसाइटोसिस करवाने के लिए। जनरली देखा जाए तो कोई भी पैथोजन चाहता नहीं है कि उसका फैगोसाइटोसिस कर दिया जाए, क्योंकि अगर हमारी बॉडी में कोई पैथोजन एंटर किया है और फैगोसाइटोसिस अगर हो जाएगा उसका, तो सीधी सी बात है वो हमें बीमार नहीं कर पाएगा जिस चीज़ के लिए वो हमारी बॉडी में एंट्री किया है। लेकिन हमारी बॉडी में जितने भी IMMUNE CELLS प्रेजेंट हैं उन सबके पास भी कुछ ऐसे मैकेनिज्म हैं जिसके थ्रू इस फैगोसाइटोसिस को और इन्हेंस किया जा सकता है।
Opsonin को हम एक और सिंपल भाषा में कहें तो हम Opsonization का मतलब बोलते हैं to make something more tasty. तो Opsonization का मतलब होता है किसी चीज को और ज्यादा टेस्टी बनाना। तो जब पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करता है तो पैथोजन को समहाउ ये बॉडी हमारी ऑब्वियसली अलग-अलग मैकेनिज्म से डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती है, लेकिन अगर उसी पैथोजन को ऑप्सोनाइज कर दिया जाए, यानी उनको थोड़ा सा और टेस्टी बना दिया जाए, तो होता ये है कि हमारी बॉडी में जो सेल्स प्रेजेंट है, IMMUNE CELLS, वो उस पैथोजन को और ज़्यादा इजीली अटैक कर पाती हैं। तो इसके पीछे ये भी रीजन होता है। लेकिन ये टेस्टी बनाने का मतलब क्या हुआ? टेस्टी बनाने का मतलब हुआ कि उस पैथोजन को कुछ ऐसी चीज़ से कवर कर दिया जाए जो चीज़ उस पैथोजन को और ज़्यादा ससेप्टेबल बना दे, उसको और ज़्यादा जो है फैगोसाइटोसिस के लिए लेकर चली जाए, जिसकी वजह से उसका हमारी बॉडी से एलिमिनेशन हो पाए। तो इसलिए बोला गया था कि Opsonization एक पैथोजन की कोटिंग है और ये कोटिंग एंटीबॉडीज या दूसरे Opsonin प्रोटीन्स परफॉर्म कर सकते हैं। इसलिए किया जाता है ताकि पैथोजन की ससेप्टेबिलिटी बढ़ जाए। किसके लिए? फैगोसाइटोसिस के लिए। और ये फैगोसाइटोसिस कौन परफॉर्म करेगा? हमारी बॉडी के फैगोसाइट्स, एग्जाम्पल मैक्रोफाज। मैं इन सबको डायग्राम के थ्रू भी आपको समझाने की कोशिश करूंगी। नेक्स्ट आता है कि दो टाइप के ऑप्सोनिन्स होते हैं। अब ये ऑप्सोनिन्स क्या हैं? ऑप्सोनिन्स ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो Opsonization करवाते हैं, और स्पेशली क्या करवाते हैं Opsonization में? पैथोजन के ऊपर कोटिंग करने का काम करते हैं ऑप्सोनिन्स। तो यहाँ पे टोटल दो टाइप के ऑप्सोनिन्स आपको देखने का मौका मिलेगा। पहला है complement C three B protein and antibodies. अभी जो सी थ्री बी है इसको आपने पहले भी कहीं सुना होगा। जैसे कि हमने तीन पाथवे पढ़े हैं कॉम्प्लीमेंट पाथवे में, that is classical pathway, alternative pathway and lectin pathway. तीनों ही पाथवे में एक कॉमन चीज आपने देखी होगी, सी थ्री जो कि कॉम्प्लीमेंट थ्री प्रोटीन होता है, जब इसका ब्रेकडाउन होता है तो ये सी थ्री ए में बनता है एंड सी थ्री बी में बनता है। सी थ्री ए का काम क्या होता है? सी थ्री ए तो नॉर्मली कॉम्प्लीमेंट पाथवे में ही काम करता है और सी थ्री बी बाहर निकल जाता है। तब हमने उतना अच्छे से डिस्कस नहीं किया था कि सी थ्री बी जाता कहाँ है, लेकिन सी थ्री बी एक्चुअल में, लेकिन ये क्या करवाता है? Opsonin की तरह काम करता है, ठीक है, Opsonin की तरह काम करके Opsonization करवाने में मदद करता है। और ये तीनों ही पाथवे के थ्रू बनता है, classical, alternative and lectin pathway. Next आती है क्यों जरूरत है Opsonization की, क्या बिना Opsonization के काम नहीं हो सकता, और कौन से बॉडी के पार्ट या कौन से बॉडी के सिस्टम इसको परफॉर्म करते हैं। तो क्योंकि ये एक डिफेंस मैकेनिज्म का पार्ट है तो IMMUNE SYSTEM जो होता है हमारी बॉडी का वो एक्चुअल में इसको परफॉर्म कर रहा होता है, ठीक है। सो Opsonization इज परफॉर्म और it occur in immune system. Next अगर हम बात करें एक और डेफिनेशन की, तो Opsonization के थ्रू क्या करते हैं, Opsonin जो होते हैं, जो कि प्रोटीन्स हैं, ये फॉरेन पार्टिकल्स को या फॉरेन पैथोजन को टैग कर देते हैं ताकि इनका बॉडी से elimination with the help of phagocytes और आसानी से हो सके। अब बात आती है इसकी ज़रूरत क्या थी, क्या इसके बिना काम नहीं चल सकता था, क्या बिना टैग किए बिना कवर किए काम नहीं चल सकता था? तो यहाँ पे रीजन ये होता है कि मान लीजिए बॉडी में जब Opsonin प्रेजेंट नहीं होता है तो जो पैथोजन का नेगेटिवली चार्ज सेल वॉल होता है वो फैगोसाइट्स से रिपेल करता है। मतलब कि पैथोजन का जो सेल वॉल है वो नेगेटिवली चार्ज है, तो जब फैगोसाइट्स उसको आते हैं इनगल्फ करने के लिए, उसको खाने के लिए, तो वो उसको रिपेल करने लगता है, मतलब कि ससेप्टिबिलिटी नहीं देता है, वो उसके लिए रजिस्टिव नेचर शो करके उससे दूर भागने लगता है। तो आप कह सकते हो इनके बीच में एक, एक ऐसा रिपेलेंट फोर्स काम करने लगता है जो एक दूसरे से दूर भगाता है पैथोजन और फैगोसाइट्स को। तो इस तरीके से मान लीजिए कि अगर फैगोसाइट्स पैथोजन को इनगल्फ नहीं कर पाए तो पैथोजन तो बच जा रहा है। अब अगर पैथोजन की किलिंग नहीं हो रही है जब वो बॉडी में एंटर किया है तो सीधी सी बात है पैथोजन का डिस्ट्रक्शन नहीं होगा और वो हमारी बॉडी में रेप्लिकेट करता रहेगा कंटिन्यू बेसिस पे, and that can make us sick. लेकिन जब बॉडी में Opsonin प्रेजेंट होते हैं तो वो इसी प्रॉब्लम को ओवरकम कर देते हैं ताकि ये जो रेपेलेंट फोर्स है इसको मिनिमाइज किया जा सके और जो नेगेटिवली चार्ज सेल वॉल होता है बैक्टीरिया का उसे क्या कर लिया जाता है, उसको चारों तरफ से ऑप्सोनिन्स कवर कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनका नेगेटिवली चार्ज जो मतलब कि उनके पास फीचर होता है वो न्यूट्रलाइज हो जाता है और हेंस तब जाकर जो है फैगोसाइट्स जैसे कि हो गया मैक्रोफाज, वो आके इजीली उस पैथोजन को इनगल्फ कर लेता है। और इस तरीके से Opsonization टेक्निक के थ्रू हम इसे एंटी माइक्रोबियल टेक्निक भी मानते हैं। बहुत से पैथोजन को किल किया जा सकता है और उनको स्टॉप किया जा सकता है ताकि वो डिजीज को और स्प्रेड ना करे, क्योंकि अगर वो जिंदा रहेंगे तो वो डिजीज को स्प्रेड करते रहेंगे। अब आता है मैकेनिज्म कि होता कैसे, क्योंकि हमने दो टाइप के Opsonin देखे हैं तो हमें दोनों टाइप के Opsonin का मोड ऑफ एक्शन देखना पड़ेगा कि ये काम कैसे करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो एंटीबॉडी वाला देखते हैं कि एंटीबॉडी अगर या एंटीबॉडीज अगर Opsonin की तरह काम कर रही है तो वो बॉडी से रिमूवल कैसे करती है पैथोजन का। तो सबसे पहले आपको बता दें जो बॉडी में डिफरेंट एंटीजन होते हैं यानी डिफरेंट पैथोजन जो होते हैं वो डिफरेंट बी सेल को अलग-अलग तरीके से स्टिमुलेट कर सकते हैं। और जब बी सेल का स्टिमुलेशन होता है तो बी सेल जो है प्लाज्मा सेल में डेवलप हो जाती है। और आपको ये पता होगा अभी तक कि प्लाज्मा सेल एंटीबॉडीज को सिक्रीट करने का काम करती है। तो एज ए रिजल्ट एंटीबॉडी का सिक्रीशन होता है। एंटीबॉडी के पास ऐसा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है जो कि एंटीजन के लिए स्पेसिफिसिटी दिखा सकता है। तो Opsonization में जब एंटीबॉडीज यहाँ पर काम कर रही हैं तो ये काफी ज्यादा स्पेसिफिसिटी शो करने लगता है।
तो ये भी हमें पता है कि एंटीबॉडी का जो वेरिएबल रीजन होता है, जहाँ पे लाइट चेन भी है एंड हैवी चेन दोनों है, तो जहाँ पे इसका वेरिएबल रीजन होता है वहीं पे एंटीजन बाइंडिंग साइट भी प्रेजेंट है, अभी जो मैंने आपको पिक्चर में बताया था। नेक्स्ट देखने को ये मिलता है कि इसी साइट पे जो पैथोजन एंड एंटीबॉडीज होते हैं वो लॉक एंड की की तरह फिट हो जाते हैं एक दूसरे से। पैथोजन के सरफेस के ऊपर जो प्रेजेंट है एपिटोप्स, उससे कौन बाइंड कर जाता है? उससे बाइंड कर जाता है एंटीबॉडी का पैराटोप। तो इस तरीके से लॉक एंड की की तरह वो एक दूसरे के साथ फिक्स हो जाते हैं। Once the antigen binding site are bound the, uh, bound to the epitope of the antigen, the stem region of the antibody bind to the receptor on the phagocytes. अब इसके बाद क्या होता है, देखिए वाई शेप का हमारे पास एंटीबॉडी है, उसके वेरिएबल रीजन से पैथोजन बाइंड कर गया। अब जो वाई शेप के पास यानी वाई शेप का जो एंटीबॉडी है उसके एफ सी पोर्शन अभी खाली है, वो एफ सी पोर्शन के पास प्रॉपर्टी क्या होती है कि फैगोसाइट्स यानी मैक्रोफाज के सरफेस के ऊपर कुछ रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं, उस रिसेप्टर्स को हम एफ सी आर कहते हैं यानी एफ सी रिसेप्टर कहते हैं। तो वो एंटीबॉडी का जो एफ सी पोर्शन होता है वो आकर फैगोसाइट्स के सरफेस पे प्रेजेंट एफ सी आर से आके बाइंड कर लेता है। इस तरीके से मल्टीपल एंटीबॉडी जो है मल्टीपल साइट पे बाइंड कर जाती है एंटीजन के और चारों तरफ से उसको कवर कर लेती है। कवर करने की वजह से क्या होता है, उस पैथोजन का chance as well as efficiency बढ़ जाता है इनगल्फ करने के लिए बाय दी फैगोसाइटोसिस। फैगोसाइट्स क्या करते हैं, इस पैथोजन को जो कि अभी पूरा एंटीबॉडी से चारों तरफ से कवर हो चुका है उसको इनगल्फ कर लेते हैं, उसको फैगोसोम एंड लाइसोसोम की मदद से टोटली डिस्ट्रॉय करवा देते हैं। अगर इसका हम पिक्चर देखना चाहें कि ये काम कैसे कर रहे हैं तो हमें और बेटर समझ में आएगा। तो ये है डायग्राम मेनली Opsonization का कि कैसे काम कर रहा है। सी दिस, ये रहा मैक्रोफाज जो कि आप देख सकते हैं। मैक्रोफाज के सरफेस के ऊपर यू कैन सी हियर, ये छोटे छोटे से देखिए ये है रिसेप्टर्स। इस रिसेप्टर का नाम क्या है, इसी रिसेप्टर का नाम है एफ सी आर यानी एफ सी रिसेप्टर। और एफ सी कहाँ प्रेजेंट है, ऑब्वियसली मान लीजिए दिस इज अ एंटीबॉडी, तो ये एंटीबॉडी का एफ सी पोर्शन है और ये क्या है, ये है एफ सी आर। ये रहा पैथोजन। पैथोजन के सरफेस के ऊपर देखिए ये थे एपिटोप्स, इसी एपिटोप से कौन बाइंड कर गया है, इसी एपिटोप से बाइंड कर गए हैं यहाँ पर एंटीबॉडीज। तो एंटीबॉडीज ने क्या किया है, चारों तरफ से इसको कवर कर दिया है। कवर करके क्या किया है, इसकी ससेप्टेबिलिटी फैगोसाइटोसिस के लिए और बढ़ा दी गई है, क्योंकि ऑब्वियसली इस पैथोजन के पास नेगेटिवली चार्ज था इसके सेल वॉल पे, तो ये फैगोसाइट को अवॉइड कर सकता था, रिपल कर सकता था। लेकिन जब चारों तरफ से कोई ऐसे प्रोटीन बाइंड कर गए हैं जिस प्रोटीन का रिसेप्टर मैक्रोफाज के सरफेस के ऊपर है, तब तो उसको अवॉइड करना बहुत मुश्किल है। तो वही हुआ कि एंटीबॉडी जब पैथोजन को कवर करती है तो एंटीबॉडी का जो एफसी पोर्शन होता है उसके लिए रिसेप्टर मैक्रोफाज के सरफेस पे प्रेजेंट रहता है। हेंस दैट इज वाई इस पैथोजन की ससेप्टेबिलिटी और बढ़ जाती है फैगोसाइटोसिस के लिए। और जब ये पैथोजन को चारों तरफ से कवर कर लिया है तो मैक्रोफाज जो है आप देख सकते हैं ये इजीली बाइंड कर रहा है एफसी पोर्शन ऑफ एंटीबॉडी से और इसका पूरे प्रॉपर तरीके से इसका मेनली डिस्ट्रक्शन कर देगा, इसका रिमूवल हो जाएगा With the help of like lysosome and phagosome इसको फ्यूज कर दिया जाएगा। जब इसको अंदर की तरफ इनगल्फ कर लिया जाएगा तो फैगोसोम क्रिएट हो जाएगा, फैगोसोम जाकर फिर लाइसोसोम से फ्यूज करेगा एंड फाइनली इस पैथोजन का बॉडी से एलिमिनेशन हो जाएगा। तो ये एक तरीका होता है जिसके थ्रू मेनली Opsonization परफॉर्म किया जाता है। तो ये Opsonization कौन से प्रोसेस के थ्रू देखा हमने? एंटीबॉडी वाले पाथवे के थ्रू देखा। मतलब कि दो टाइप के Opsonin थे, एंटीबॉडीज एंड सी थ्री बी। तो एंटीबॉडी कैसे करती है या एंटीबॉडीज कैसे करते हैं Opsonization, ये हमने देख लिया। अब हम बात कर लेते हैं कॉम्प्लीमेंट सिस्टम कैसे करते हैं। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम जो है ये Opsonization process को कैसे परफॉर्म करते हैं। तो इसका पाथवे भी बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही है जैसे हमने कॉम्प्लीमेंट पाथवे में पढ़ा था। तो देखिए सी थ्री बी जैसे कि हमको पता है ये लगभग सारे ही पाथवे में देखने को मिलता है, मतलब तीनों के तीनों पाथवे में ये देखने को मिलता है। Example classical, alternative and lectin pathway, C three B तीनों में ही फॉर्म होता है। सी थ्री बी क्या करता है, ये बाइंड कर लेता है multiple site on the surface of pathogen. जैसे एंटीबॉडीज बाइंड कर रहे थे पैथोजन के सरफेस के ऊपर चारों तरफ से, वैसे ही सी थ्री बी आता है और चारों तरफ से बाइंड कर जाता है, मतलब एक ढंग से कवरिंग कर लेता है। It then bind to the receptor on the surface of macrophage और द न्यूट्रोफिल्स। इसके बाद क्या होता है, सी थ्री बी के लिए रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं मैक्रोफाज या न्यूट्रोफिल्स के ऊपर, डिपेंड करता है कि फैगोसाइट्स की तरह वहां कौन एक्ट कर रहा है। लेकिन सी थ्री बी के लिए रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं इन फैगोसाइट्स के सरफेस, सेल सरफेस के ऊपर। सी थ्री बी अभी तक का बेस्ट नोन लाइक प्रोटीन है जिसके पास ऑप्सोनाइजिंग एक्टिविटी पाई जाती है। मतलब ये बहुत अच्छा Opsonin आप कह सकते हैं कि बहुत अच्छे Opsonin की तरह बिहेव करता है। Because when it coat the microbes phagocytosis activity is increase, क्योंकि जब ये कोट करता है माइक्रोब्स को तो फैगोसाइटोसिस की एक्टिविटी कहीं ज्यादा फोल्ड तक जो है बढ़ जाती है। यानी सीधी सी बात कहें तो ये फैगोसाइटोसिस को बढ़ाने में बहुत ज्यादा हेल्प, हेल्प करता है सी थ्री बी प्रोटीन, इसलिए इसको बहुत ही अच्छा Opsonin की तरह कंसीडर किया जाता है। अब पिक्चर को अगर हम देखते हैं तो पिक्चर में हमें और ध्यान से समझ में आएगा। जैसे for example, okay, so you can see here, ये रहा एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। इसके सरफेस के ऊपर आप देख सकते हैं जो ब्लू कलर के पोर्शन है जिन्होंने चारों तरफ से कवर करके रखा है इस बैक्टीरिया को, ये है सी थ्री बी, ये है सी थ्री बी और ये रहा ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया हम कंसीडर कर लेते हैं। इस सी थ्री बी ने देखिए चारों तरफ से कवर किया है। अब जब कवर कर लिया है तो इस बैक्टीरिया को क्या कर दिया है, ससेप्टेबिलिटी गेन करवा दिया है फैगोसाइटोसिस के लिए। तो ये आया यहाँ पे मैक्रोफाज, मैक्रोफाज के सरफेस के ऊपर प्रेजेंट है receptor for the C three B. आप देख सकते हैं ये डार्क ब्लू कलर में यहाँ पे सारे के सारे रिसेप्टर्स प्रेजेंट है। ये रिसेप्टर्स आए और इन्होंने क्या किया, इन्होंने आकर बाइंड कर दिया सी थ्री बी से।
बाइंड करते ही क्या हुआ, बाइंड करते ही जो है इस ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया का इंगल्फमेंट हो गया, यानी फैगोसाइटोस कर लिया गया इसको, और हेंस इस बैक्टीरिया का डिस्ट्रक्शन कर दिया गया। तो पूरी कहानी वही है, सिर्फ और सिर्फ जो यहाँ पर प्लेयर्स थे Opsonin वाले वो चेंज हो गए, यहाँ सी थ्री भी है और पहले वाले में हमने देखा था कि एंटीबॉडीज हैं। काम करने का तरीका वही है, रिक्वायरमेंट वही है कि जो चीज कोट करेगी बैक्टीरिया को उस चीज से रिलेटेड रिसेप्टर होने चाहिए फैगोसाइट्स के ऊपर, जैसे फैगोसाइट्स के सरफेस के ऊपर। अगर आपको फैगोसाइटोसिस का मीनिंग नहीं पता है तो फैगोसाइटोसिस का मतलब होता है किसी चीज को खा लेना, यानी यहाँ पे जो मैक्रोफाज है उन्हें हम फैगोसाइटिक सेल कहते हैं, न्यूट्रोफिल्स को भी कहते हैं। तो कुछ ऐसे सेल्स हैं जो इस तरीके से अपने टारगेट सेल को या टारगेट पैथोजन को इनगल्फ कर लेते हैं, खा लेते हैं, उसके बाद उनका डिस्ट्रक्शन करवा देते हैं और बॉडी से वो एलिमिनेट हो जाते हैं। जो सेल्स फैगोसाइटोसिस परफॉर्म करते हैं उन्हें हम फैगोसाइटिक सेल कहते हैं। तो यहाँ पे हर जगह पे फैगोसाइटोसिस के थ्रू ही एंटीजन का रिमूवल हो रहा है। तो आई होप आपको ये मैकेनिज्म क्लियर हो गया होगा कि Opsonin क्या है, कैसे काम करता है, ऑप्सो और opsonization process क्यों ज़रूरी है, नहीं होने पे क्या होता है, एवरीथिंग इज क्लियर। और हमने दोनों Opsonin का मोड ऑफ एक्शन देख लिया कि ये काम कैसे करते हैं। अगर आपको रेफरेंस जानना है तो ये जितना भी पोर्शन मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ ये मैंने लिया है, अ, एन सी बी आई से ले रखा है, यहाँ पे मैंने रेफरेंस भी डाल दिया है, तो आप चाहें तो विजिट करके इसका और डिटेल वर्जन भी देख सकते हैं। तो आई एम एक्सपेक्टिंग कि ये एक्सप्लेनेशन आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पे हम ADCC के बारे में बात करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ आप teaching pathshala को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं जिनको इस टाइप के लेक्चर्स की ज़रूरत हो। Thank you so much everyone, मिलते हैं बहुत ही जल्द आपसे नेक्स्ट वीडियो में।